Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। बात करने वाले हैं आज की अमेजिंग जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में, जो कि वैकेंसी रिलीज़ की गई है ऑयल एंड गैस डिपार्टमेंट की तरफ से। जी हाँ, L and T oil and gas department की तरफ से Permanent Jobs के लिए बेहतरीन वैकेंसीज निकल चुकी है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। That is amazing opportunity. ये वैकेंसी टोटली Permanent Jobs होगी और ऑयल एंड गैस के डिपार्टमेंट में होगी, यानी कि पेट्रोलियम ऑर्गेनाइजेशंस में जॉब आपकी लगने वाली। ये कंपनी नाम से जाना जाता है, ये निकाली गई L&T डिपार्टमेंट आपका होने वाला है L&T एनर्जी या फिर L&T एनर्जी जो हाइड्रोकार्बन एनर्जी है, इस डिपार्टमेंट से वैकेंसीज है। जो सेक्टर होने वाला है इसका ऑयल एंड गैस, एक बार मैं फिर से बता रहा हूँ, जैसे ONGC हो गया, इंडियन ऑयल हो गया, या फिर ऑयल इंडिया हो गया, HPCL, Indian IOCL, बिल्कुल उसी प्रकार से L&T का खुद का एनर्जी डिपार्टमेंट है ऑयल एंड गैस सेक्टर में। और यहीं से फाइनली Permanent Jobs के लिए अलग-अलग वेरियस diploma and degree base पर वैकेंसीज निकाली गई है, जो कि परमानेंट जॉब होगी आपकी। चलिए डिटेल Notification वाइज डिस्कस करेंगे, कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ब्रांच कौन से कैंडिडेट एलिजिबल है, यानी कि किस ब्रांच के लिए कितनी पोस्ट पर वैकेंसीज है, एक्सपीरियंस क्या होने वाला है आपका, सैलरीज यहाँ पे कितनी मिलेगी, ये जॉब आपको कैसे मिलेगी, क्या सिलेक्शन प्रोसेस होगा, सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। Let start now. आगे बढ़ने से पहले चैनल पे अगर आप नए हैं so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह latest government and private job की इन्फॉर्मेशन आपको हमेशा मिलते रहे। सो गाइस, ये है ऑफिशियल Notification और ये ऑफिशियल Notification डायरेक्टली पब्लिश की गई है लिंक्डइन पे। तो इनके एक एचआर के द्वारा लिंक्डइन पे, अ, L&T एनर्जी हाइड्रोकार्बन की तरफ से वैकेंसीज निकाली गई है और इसका ऑफिशियल Notification मिल जाएगी हमारी ऑफिशियल अकाउंट जो लिंक्डइन पे है, ये आप देख सकते हैं, Success dilip का नाम करके आपको मिल जाएगी लिंक्डइन पे ऑफिशियल अकाउंट। गाइस, अगर आप अभी तक हमारे लिंक्डइन अकाउंट को फॉलो नहीं किए हैं सो प्लीज़ फॉलो कर लें, क्योंकि यहाँ पर जो जॉब की अपडेट यूट्यूब पे नहीं मिलती है, यानी कि मोस्टली यूट्यूब पे लिमिटेड ही जॉब की अपडेट हम देते हैं। तो जो प्रीमियम जॉब्स अपडेट होती है, बहुत सारी बड़ी-बड़ी एनर्जी डिपार्टमेंट से, बहुत सारी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन से जो वैकेंसीज निकलती है, वहाँ पर जो जॉब अपडेट मिलेगी आपको डायरेक्टली लिंक्डइन पे मिलेगी। जिसके अलावा डायरेक्टली आप अप्लाई भी कर सकते हैं एचआर के द्वारा। तो हमें यहाँ पे ज़रूर फॉलो कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स आपको देखने को मिलेगी। अब चलिए बात करते हैं रिक्रूटमेंट की। तो वैकेंसीज निकाली गई है L&T हाइड्रोकार्बन इंजीनियरिंग लिमिटेड, जो कि मैंने आपको पहले ही वेबसाइट बता दिया है, इसी डिपार्टमेंट से वैकेंसीज निकाली गई है। डिपार्टमेंट आपका कौन सा होगा, ऑयल एंड गैस डिपार्टमेंट होने वाला है। वॉक इन इंटरव्यूज के through selection, degree and diploma के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अब चलिए आप, आप, अ, Notification को देखते हैं, डिटेल में आप, आपको समझ आने वाली है। Step for the career build on powerful energy, जो पावरफुल एजेंसी जो रिक्रूटमेंट है, L&T energy hydrocarbon is the leading oil and gas shipping control. ये जो रिक्रूटमेंट है, सीधा जान लो कि ऑयल एंड गैस डिपार्टमेंट में आपकी जो जॉब है वो लगने वाली है और इसी के अंडर में आपको वेरियस कैटेगरीज के अंदर में आपको जॉब्स लगेगी।
इसमें क्या डिग्री के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं तो मैं पहले बता चुका हूँ इसमें स्टार्टिंग में कि डिग्री के कैंडिडेट या फिर डिप्लोमा के कैंडिडेट जो कैंडिडेट है, यानी कि आप पर अपना डिप्लोमा या फिर डिग्री BE BTech engineering कर रखें, बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट मार्क्स है या फिर उससे ज़्यादा मार्क्स आपका होना चाहिए। एंड एक्सपीरियंस भी कंपलसरी है, जो कि ऑयल एंड गैस सेक्टर में एक्सपीरियंस होना चाहिए। अदरवाइज आप डिप्लोमा कैंडिडेट हैं, डिग्री हैं, अगर आपने इंटर्नशिप किया है ओएनजीसी से, इंडियन ऑयल से, ऑयल इंडिया से, एचपीसीएल से, बीपीसीएल से आपने अप्रेंटिसशिप किया है, बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स आपको इस डिपार्टमेंट में देखने को मिलने वाले। आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, अगर आपने अप्रेंटिसशिप सिर्फ किया है तो बेझिझक ये सब कंपनी आपको डायरेक्टली हायर कर ली जाएगी, क्योंकि आपने गवर्नमेंट, गवर्नमेंट से अप्रेंटिसशिप कर लो और प्राइवेट में जॉब्स के लिए अगर आप जाओ तो आपकी बहुत ज़्यादा जो है, जो आपकी सीवी को बहुत ज़्यादा कंट्रोल किया जाता है। डायरेक्टली आपको यानी हंड्रेड ऑफ सीवी अगर कैंडिडेट वहाँ पे रिज्यूमे जमा होता है, हंड्रेड रिज्यूमे अगर आपने अप्रेंटिसशिप किया, गवर्नमेंट से इंटर्नशिप किया है, तो उनका बहुत ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलता है यहाँ पे। ओके, पहला रिज्यूम आपका शॉर्ट लिस्टेड होगा। हालांकि यहाँ पर एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है मिनिमम फाइव ईयर की, बट इज़ नॉट मैटर आपने दो साल, तीन साल, एक साल का अगर गवर्नमेंट से अप्रेंटिसशिप किए तो सिर्फ अप्रेंटिसशिप वाले बंदे अप्लाई करो, आपके पास स्किल्ड होगी तो ज़रूर हायर किया जाएगा, नहीं तो एक्सपीरियंस जो है वो कंपलसरी होगा, कम से कम दो तीन साल का एक्सपीरियंस तो चाहिए अप्लाई करने के लिए। ओके, अब बात करते हैं कि डिपार्टमेंट कौन सा है, तो हेल्थ एंड सेफ्टी इन्वायरमेंट होगा, एंड फ्रॉम वर्क स्काफोल्डिंग एग्जीबिशंस में, I mean sorry execution, E N I, E N I मतलब होता है यहाँ पर वेरियस डिपार्टमेंट जैसे इलेक्ट्रॉनिक टेलीकम्युनिकेशन इंस्ट्रूमेंटेशन के ट्रेड वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। प्लांट एंड मशीनरी मैकेनिकल हो गया, उसके बाद piping, then quality control, planning, sub controlling, billing and quantity surveyor. अब ब्रांच देख लो, सीधी सी ब्रांच कौन अप्लाई कर सकता है। अगर आपने इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग में कर रखे हैं तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। फिर आपका हो गया यहाँ पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। देन आपको यहाँ पर इंस्ट्रूमेंटेशन या फिर इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन के ट्रेड एलिजिबल होंगे। मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए ज़्यादा होती है यहाँ पर पाइपिंग के लिए। फिर आपको प्लानिंग में या फिर सब कंट्रोलिंग में एंड बिलिंग में अप्लाई करने के लिए सीएस वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। देन है क्वांटिटी सर्वेयर, तो माइनिंग सर्वेयर के जो कैंडिडेट हैं वो एलिजिबल हैं। ओके, तो ये सारी ट्रेड एंड ब्रांच के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल है। हेल्थ एंड सेफ्टी में तो इंडस्ट्रियल सेफ्टी के जो ट्रेड है ब्रांच है वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। वॉक इन इंटरव्यूज़ कहाँ होगा? दो जगह वॉक इन इंटरव्यू होगा। पहली है दस नवंबर 2024 को, दूसरी इंटरव्यू है सत्रह नवंबर 2024 को। तो आप जिस भी फील्ड में फिट बैठते हैं जहाँ पर आप जा सकते हैं। पहला जो इंटरव्यू दस नवंबर को विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में होगा और दूसरा इंटरव्यू सत्रह नवंबर 2024 जो कि फरीदाबाद हरियाणा में होने वाला है, दिल्ली के नज़दीक में है।
अम्बाला से जाके आप यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। तो ये दोनों वॉक इन इंटरव्यू की डेट है। इंडिया में जॉब लोकेशंस होगी, अगर आप फॉरेन जॉब में चाहते हैं तो सऊदी अरेबिया में भी जॉब आप पा सकते हैं। अगर आप पे एलिजिबल हैं, इंग्लिश अच्छी बोलनी लिखनी पढ़नी आती हो, आपका वीज़ा मतलब पासपोर्ट वगैरह बना है ना, अपना क्वालिटी है तभी सऊदी अरेबिया में मिलेगी, नहीं तो इंडिया में ही जॉब्स यहाँ पर आपको मिलेगी। अगर आपने आईटीआई करके डिप्लोमा किया है तो भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, लेटरल एंट्री वाले। डिप्लोमा करके आपने बीटेक किया तो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, जितने भी कैंडिडेट इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं आपको रिज्यूमे सेंड करनी होगी। ईमेल आप देख सकते हैं, सीवी ये ऑफिशियल है लार्सन एंड टर्बो का, इस पर जाके आपको अपना updated CV with cover letter लगा के सेंड करनी है। टू कॉपी ऑफ सीवी आपको भेजनी होगी, पहली इस पर भी डिटेल भेज सकते हैं, दो कॉपी आपको सीवी भेजना ध्यान रखना। ओके, और जब आप इंटरव्यू के लिए जाओगे तो अपनी सीवी क्वालिफिकेशंस की पूरी डिटेल्स आपको लेकर जाना है। तो ये Notification आपको लिंक्डइन पे मिल जाएगी, जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मस्त जॉब है, अठारह साल से लेकर अट्ठाईस साल के कैंडिडेट इसमें आराम से अप्लाई कर सकते हैं। याद रखना अठारह से अट्ठाईस वैसे एक्सपीरियंस है तो आपके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग आपको बढ़ेगी यहाँ पे। देन सैलरी की मैं डिस्कस करूँ तो एक जो भी कैंडिडेट अगर आप सिर्फ अप्रेंटिसशिप या फिर वन ईयर की एक्सपीरियंस लेके अगर आप जाते हैं तो एज ए स्टार्टिंग सैलरी तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार होगी। यहीं पर आपके पास जो एक्सपीरियंस पाँच साल मांगा गया है तो अप्रॉक्सीमेटली पैंतालीस हज़ार प्लस आपकी सैलरी और स्टार्टिंग होती है। तो दैट इज़ बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है ये यहाँ पे। ओके, तो सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई, कुछ एक्स्ट्रा डाउट है तो कमेंट करके बताइएगा। वीडियो इस पर लगी हो so please like share and subscribe करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।